Matrix part four का ये वीडियो है। Part one, part two, part three के वीडियो को वॉच करने के बाद ही फ्रेंड्स मेरा ये पार्ट फोर वीडियो देखें। ये कंटिन्यू सीरीज़ आपके लिए है स्टूडेंट्स। मैट्रिक्स पार्ट फोर में जैसा कि मैंने पार्ट थ्री में डिस्कशन किया था, मैं इस पर TRANSEPOSE ऑफ MATRIX पर डिस्कशन करूंगा और उसके बाद सिमेट्रिक और SKEW-SYMMETRIC. तो TRANSEPOSE ऑफ MATRIX कैसे किसी मैट्रिक्स का TRANSEPOSE निकालते हैं, जरा देखते हैं। Transpose transpose of matrix A, इसको डिनोट करते हैं हम लोग ए डैश से, ए डैश, और कुछ राइटर्स ऐसे लिखते हैं A to the power T, इसे बोलते हैं हम लोग TRANSEPOSE ऑफ ए। रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? ए डैश से, या ए के ऊपर आप टी लगा दें, ए की पावर टी, ए डैश या ए पावर टी, इसका मतलब होता है TRANSEPOSE ऑफ ए। और TRANSEPOSE ऑफ ए मैट्रिक्स में करना क्या होता है, रो को कॉलम में चेंज करना होता है। जैसे कि मेरे पास मैट्रिक्स ए है वन टू थ्री, एक ये रो मैट्रिक्स है। अगर हमें इसका TRANSEPOSE निकालना हो ए डैश, तो आप इसको ऐसे देख सकते हैं वन टू थ्री, करेक्ट है। तो बहुत आसान लगा होगा आपको, ये चैप्टर बहुत आसान है, ये बात ध्यान रखिए। ए डैश एक मैट्रिक्स ए है one two three two four five, इसका अगर ए डैश करना हो तो क्या करना होगा, one two three two four five. तो आपने समझा इसमें क्या किया मैंने, इस रो वन टू थ्री को मैंने इस कॉलम में कन्वर्ट कर दिया और सेकंड रो को सेकंड कॉलम में कन्वर्ट कर दिया। तो फ्रेंड्स ये बात समझ में आई कि TRANSEPOSE में करना क्या होता है, क्या रो को कॉलम में चेंज करना होता है। इसके बाद आइए इसकी प्रॉपर्टीज़ पर डिस्कशन करते हैं। क्या है इसकी प्रॉपर्टीज़। प्रॉपर्टीज़ पहली प्रॉपर्टी ये है कि किसी भी मैट्रिक्स का TRANSEPOSE का अगर दोबारा TRANSEPOSE करेंगे तो आपको फिर से वही मैट्रिक्स ए मिल जाएगी, करेक्ट है। मतलब मैट्रिक्स का TRANSEPOSE करेंगे और फिर इसका TRANSEPOSE करेंगे तो ए मिल जाएगा। आप ऐसे लैंग्वेज से समझ सकते हैं कि किसी मैट्रिक्स का TRANSEPOSE करते हैं तो रो कॉलम हो जाता है, फिर जब उसका TRANSEPOSE करेंगे तो जो फिर कॉलम है वो फिर रो रो बन जाएगा। जैसे आपके पास ए है, इसका TRANSEPOSE क्या है, ये आया A dash one two three, जब इसका फिर से TRANSEPOSE करेंगे तो ये वन टू थ्री क्या हो जाएगा, कॉलम में, मतलब कॉलम में रो बन जाएगा। तो आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। इनकी प्रॉपर्टीज़ मैं लिखवा रहा हूँ, समझा दे रहा हूँ, लेकिन इसको वेरीफाई करने के लिए आप अपने पास एक मैट्रिक्स, मतलब अपने पास से ही, अपने मन से ही आप कोई भी एग्जाम्पल ऐड कर लें और उसको आप वेरीफाई कर लें। जैसे नेक्स्ट प्रॉपर्टी है इसकी कि ए प्लस बी का TRANSEPOSE करेंगे तो आपको A dash plus B dash मिलेगा।
अब इसको वेरीफाई करने का सबसे आसान तरीका, आप दो मैट्रिक्स लीजिए ए और बी, हाँ दोनों ऑर्डर सेम होनी चाहिए। देखिए क्योंकि मैंने आपको पार्ट वन में डिस्कशन किया था कि एडिशन तभी पॉसिबल है जब दोनों मैट्रिक्स की ऑर्डर सेम हो, दोनों मैट्रिक्स की ऑर्डर सेम हो। तो ए प्लस बी का dash A dash plus B dash, और सुनिए एक बात, यहाँ ए प्लस बी ही नहीं, A plus B plus C का अगर डैश करें तो A dash plus B dash plus C dash होगा। A plus B plus C plus D का डैश करें तो A dash plus B dash plus C dash plus D dash होगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप इसी को जनरलाइज फॉर्म में पढ़ें, जैसे हमने कहा फाइव ए का डैश, ठीक है फ्रेंड्स, तो फाइव ए को आप ऐसे डील करिए, A plus A plus A plus A plus A का डैश, करेक्ट है। तो प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग इसका डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा A dash A dash A dash A dash A dash, तो फाइव टाइम्स ए डैश हो गया। तो आप इसको इस तरीके से प्रॉपर्टी को समझ सकते हैं। एन यहाँ पर स्केलर है, एन ए का अगर हम डैश करें तो ये हो जाएगा एन ए डैश। यहाँ पर ए मैट्रिक्स है और एन यहाँ पर क्या है, एन यहाँ पर स्केलर है, एन यहाँ पर स्केलर है, तो एन ए का dash N A dash, correct है। मतलब एन का मतलब यहाँ five two three four five कुछ भी हो सकता है, ए यहाँ पर मैट्रिक्स है। इसी तरीके से अगर हम बात करें आपसे ए माइनस बी का अगर हम डैश करें तो यहाँ भी A dash minus B dash हो जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ए माइनस बी का dash A dash minus B dash. और इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर ए बी का डैश बोलें तो ये हो जाता है बी डैश ए डैश। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, ये रिवर्स हो जाता है, इसको रिवर्सिबल लॉ भी कहते हैं। ए इंटू बी का डैश करेंगे तो वो B dash into A dash होगा। और इसको वेरीफाई करने में यहाँ पर टाइम ज़्यादा लग जाएगा, आप आराम से बेटा कर सकते हैं। आप अपने मन में दो मैट्रिक्स ए और बी लीजिए, ठीक है, उनका प्रोडक्ट कराइए, उसके बाद उसका TRANSPOSE करिए, फिर आप बी डैश निकालिए, आता है आपको बी डैश निकालना, ए डैश निकालना आता है, फिर बी डैश का ए डैश में कराइए, दोनों इक्वल होंगे, ठीक है ना। तो इस बात को आप याद रखिएगा, ए बी का dash B dash A dash. यहाँ पर अगर जैसे ए बी सी अगर आ जाए तो वही है same process, C dash B dash A dash. तो वही बात अगर मैं कहूँ यहाँ पर जैसे आपसे कि ए स्क्वायर का कोई पूछे डैश क्या होगा, तो आप इसको ऐसे डील कर सकते हैं, ए इंटू ए का डैश, और यहाँ पर ये हो जाएगा ए डैश ए डैश। भाई आप यहाँ पर ए बी का डैश करते हैं तो बी डैश ए डैश होता है, रिवर्स होता है। अब यहाँ पर ए ए का डैश, तो दोनों ही आइडेंटिकल है, तो कोई फ़र्क नहीं समझ में आएगा, लेकिन तरीका वही है, पहले इसका डैश फिर इसका डैश, हालांकि आइडेंटिकल है कोई दिक्कत नहीं। तो इसको आप क्या लिखेंगे, ए डैश का स्क्वायर, तो इस बात को ज़रा ध्यान में रखते हुए आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि कोई मैट्रिक्स ए है, उसमें अगर आपने एन का मल्टीप्लाई किया, सॉरी कोई मैट्रिक्स ए है और उसकी पावर एन है, जैसे a square, a cube, a की पावर फोर, ए की पावर फाइव, कुछ भी what ever, और अगर आपने उसका TRANSEPOSE किया तो ये इक्वल हो जाता है ए डैश की पावर एन। मतलब जैसे कहीं लिखा हो ए की पावर फाइव का TRANSEPOSE, तो आप ए डैश की पावर फाइव कर सकते हैं, करेक्ट है। तो ये मैंने TRANSEPOSE का TRANSEPOSE किया, मिल गया वही ए प्लस बी का TRANSEPOSE किया, ए डैश बी डैश मिल गया। और इसके बाद मैंने ए माइनस बी का TRANSEPOSE किया, A dash minus B dash मिल गया। तो इस तरीके से आपको TRANSEPOSE की प्रॉपर्टीज़ बहुत आसान लगी होंगी, ऐसा मैं समझता हूँ। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स का अगर TRANSEPOSE करेंगे तो वही मिलेगा, आप लिख सकते हैं चाहे कि अगर कोई मैट्रिक्स आइडेंटिटी है उसका TRANSEPOSE करेंगे तो वही मिलेगा आई। इसको वेरीफाई कर सकते हैं एग्जाम्पल से। इसके बाद हम SKEW-SYMMETRIC MATRIX और SYMMETRIC MATRIX पर डिस्कशन करेंगे। तो SYMMETRIC MATRIX क्या होती है, आइए समझते हैं। इसको मैं रफ कर रहा हूँ। SYMMETRIC MATRIX क्या होती है? A square matrix, a square matrix important बात है, मैट्रिक्स स्क्वायर होनी चाहिए। A square matrix is said to be symmetric matrix. मैं मतलब बोल रहा हूँ, आप लिख लीजिए प्लीज़, मैं बोर्ड पर पूरा नहीं लिखूंगा। A square matrix is said to be symmetric matrix if if A I J equal to A J I. Friends मैंने क्या बोला? A square matrix is said to be symmetric if A I J equal to A J I. बस इतना ध्यान रखिए। A square matrix is said to be symmetric if A I J equal to A J I. मतलब यहाँ पर जैसे कोई पूछा है कि ए वन टू किसके इक्वल होगा, ए टू वन के। जैसे एक मैट्रिक्स हम ए लिखते हैं थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की, एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर लिखते हैं हम A one one, A one two, A one three, ये प्लेस बता रहे हैं कौन सा एलिमेंट, इनको ये ए ए टू वन बोलते हैं। Second row first column, second row second column, ये सेकेंड रो है और सेकेंड कॉलम है, second row third column, third row first column, third row second column, third row third column. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं इसको, कि अगर ये मैट्रिक्स सिमेट्रिक है तो इस कंडीशन को फॉलो करना चाहिए, A I J A J I के इक्वल होना चाहिए, मतलब A one two A two one के, भाई ए वन टू तो यहाँ टू वन होगा, रिवर्स हो जाएगा। A one three A three one के इक्वल होना चाहिए, मतलब ये वाला एलिमेंट इसके इक्वल होना चाहिए, ये वाला इसके इक्वल होना चाहिए और ये वाला इसके इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप इस तरीके से पढ़ेंगे कि A I J equal to A J I, तो बिल्कुल निश्चित तौर पर आप मैट्रिक्स बना सकते हैं, कोई भी SYMMETRIC MATRIX आप डिजाइन कर सकते हैं। जैसे आपके पेपर में वन मार्क में क्वेश्चन आ सकता है, write an example of symmetric matrix. तो if you know the definition of symmetric matrix A I J equal to A J I, then you write then you write an example of then you write example of symmetric matrix. जैसे मैं एग्जांपल बनाना चाहूँगा, अब आप कहेंगे सर ये डायगोनल में क्या है, लफड़ा क्या है, भाई A one one A one one के इक्वल होगा, भाई वन वन को रिवर्स करो तो वन वन ही होगा, यानी यहाँ पे बिल्कुल कोई टेंशन नहीं लेनी है। आप यहाँ पर डायगोनल एलिमेंट्स अपनी मर्जी से कुछ भी रखिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मतलब यहाँ पर फाइव लिख दीजिए, यहाँ पर सिक्स लिख दीजिए, यहाँ सेवन लिख दीजिए, करेक्ट है। यहाँ सिक्स है तो यहाँ सिक्स रखना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि A one two A two one के इक्वल होना चाहिए, करेक्ट है। यहाँ कुछ भी रख दीजिए, यहाँ पर नाइन लिख दीजिए, यहाँ पर एट रख दीजिए, हाँ यहाँ पर सेवन है तो यहाँ सेवन आएगा, क्यों, तो A one three A three one के इक्वल होना चाहिए। यहाँ एट है तो यहाँ एट आएगा, यहाँ पर आप कुछ भी कर दीजिए, टेन लिख दीजिए, ठीक है। आपके सामने फ्रेंड्स जो मैट्रिक्स डिजाइन हुई है इसे बोलेंगे हम लोग SYMMETRIC MATRIX. यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कंडीशन फॉलो हो रही है A I J equal to A J I की, करेक्ट है। तो ये SYMMETRIC MATRIX बनाने का आपको एक तरीका मैंने सिखाया। एक इंपॉर्टेंट बात है जो बच्चे ज़्यादातर याद रखते हैं, बच्चे इसको याद नहीं रखते हैं। अगर आपने मैट्रिक्स कभी पढ़ा हो तो इस पर फोकस नहीं होता बच्चों का। बच्चे जो अब हम बताने जा रहे हैं उसको याद रखते हैं। जैसे इस मैट्रिक्स का अगर हम TRANSPOSE करें ए डैश, तो अगर हम इस मैट्रिक्स का TRANSPOSE करें तो देखिए क्या मिलेगा। TRANSPOSE करना मैंने सिखाया आपको, TRANSPOSE में रो कॉलम में चेंज होता है। फाइव सिक्स सेवन ये हो जाएगा five six seven, six nine eight ये हो जाएगा six nine eight, seven eight ten, seven eight ten. तो आपने देखा अरे ये क्या, five six seven six nine eight seven eight ten seven eight ten दोनों सेम हो गए। वाओ, एक रिजल्ट मिल गया आपके पास, क्या, A dash equal to A, very good, A dash equal to A. मतलब यहाँ पर किसी भी मैट्रिक्स की सिमेट्रिसिटी चेक करनी हो तो सबसे आसान तरीका है उस मैट्रिक्स का TRANSPOSE करिए, और TRANSPOSE करने पर कोई फर्क ना हो तो हम कहेंगे कि मेरी मैट्रिक्स जो गिवन मैट्रिक्स है वो सिमेट्रिक है। फ्रेंड्स सुनिएगा ध्यान से, ये जो डेफिनेशन बताई इस डेफिनेशन की हेल्प से आप SYMMETRIC MATRIX क्रिएट कर सकते हैं।
Write an example of symmetric matrix, आप बना सकते हैं SYMMETRIC MATRIX, और A dash equal to A से आप टेस्ट कर सकते हैं कि गिवन मैट्रिक्स सिमेट्रिक है कि नहीं, जो मैट्रिक्स आपको दी गई है वो सिमेट्रिक है कि नहीं। That is the important thing friends, correct है। तो कोई मैट्रिक्स गिवन है सिमेट्रिक है कि नहीं, क्या करेंगे आप, उसका TRANSPOSE कर लेंगे। जैसे कोई पूछे कि एक मैट्रिक्स सी है, TRANSPOSE मतलब ये सिमेट्रिक है कि नहीं, सर सी डैश करेंगे, अगर सी मिल जाए तो सिमेट्रिक है। कोई कहे बी TRANSPOSE मतलब बी सिमेट्रिक है कि नहीं, हमने कहा बी डैश कर लो, अगर बी के इक्वल आ जाए तो सिमेट्रिक है। तो ये बात समझने वाली थी। इसके बाद इस पर हम एक प्रॉपर्टी बना सकते हैं, इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए वन मार्क का एक क्वेश्चन मैंने ऐसे दे दिया, two three four x eight nine y z ten. हमने कहा कि ये मैट्रिक्स सिमेट्रिक है, write the value of x y z. ये जो मैट्रिक्स ए है आपके पास गिवन मैट्रिक्स, ये क्या है, सिमेट्रिक है। और अगर ये SYMMETRIC MATRIX है तो एक्स वाई जेड बताइए। तो आप डेफिनेशन जानते हैं A I J A J I के इक्वल होता है, तो यानी ये एलिमेंट इसके इक्वल होगा, यानी एक्स बराबर क्या हो गया थ्री, ये फोर वाई के इक्वल हो जाएगा, वाई इक्वल टू फोर, और ये जेड नाइन के इक्वल हो जाएगा, जेड इक्वल टू नाइन। ये आपको आसान लग रहा है, ठीक है, लेकिन क्या करें, पूछा जाता है वन मार्क में क्वेश्चन कि एक आपसे गिवन मैट्रिक्स दे देगा, ये वन मार्क के क्वेश्चन बता रहा हूँ, कह देगा कि ये सिमेट्रिक है, एक्स वाई जेड बताइए, तो आपने बता दिया। कभी कभी स्टूडेंट्स ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि मैं इसी में बता दे रहा हूँ कि मान लीजिए यहाँ टेन लिखा है, यहाँ पर लिख देते हैं हम पी, और कहा जाता कि ये मैट्रिक्स सिमेट्रिक है और यहाँ पर एक्स वाई जेड और पी की वैल्यू बताइए। तो एक्स की वैल्यू तो थ्री होगी, वाई की वैल्यू भी फोर होगी, जेड की वैल्यू भी नाइन होगी, बट पी क्या होगा, तो आप लिखेंगे पी एनी रियल नंबर। आप पी की वैल्यू कोई भी रियल नंबर रख दीजिए, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। क्यों? क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें मालूम है कि A I J A J I के इक्वल होना चाहिए ना। ए ये कौन सा एलिमेंट है, ए थ्री थ्री, और ए थ्री थ्री को रिवर्स करेंगे तो ए थ्री थ्री मिलेगा, यानी इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी पी की कोई भी वैल्यू हो, ठीक है ना। तो कभी कभी बच्चे कंफ्यूज जाते हैं, इसलिए मैंने यह भी आपकी आपको प्रॉब्लम कर दी सॉल्व। एक वन मार्क का क्वेश्चन ऐसा भी आता है कि जैसे कोई matrix A n cross n order का है और कहा जाता है कि check A plus A dash is symmetric और नॉट. आप समझिए इस बात को कि मैंने कहा आपके पास एक मैट्रिक्स ए है एन क्रॉस एन ऑर्डर की, एन क्रॉस एन ऑर्डर की, कोई मिस्टेक हो फ्रेंड्स आप कमेंट में लिख सकते हैं, और इन जनरल आप समझ भी जाएंगे। देखिए कोई भी कुछ लिखता है बोर्ड में, कोई मिस्टेक्स होती है तो आप उसको मिस्टेक अगर वाकई में आपको समझ में नहीं आ रहा है वो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, लेकिन इन जनरल अगर आपको समझ में आ जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने एक क्वेश्चन आपसे पुटअप किया कि एक मैट्रिक्स ए है एन क्रॉस एन ऑर्डर की, और ये ए प्लस ए डैश जो लिखा हुआ है बोर्ड पर, चेक करना है मुझे कि ये सिमेट्रिक है कि नहीं। कैसे करेंगे इस मैट्रिक्स को कि A plus A dash symmetric है कि नहीं। ये वन मार्क का क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में आपके बोर्ड के। आपके माइंड में एक बात आई ना कि किसी भी मैट्रिक्स की सिमेट्रिसिटी चेक करने का मतलब क्या होना चाहिए, उस मैट्रिक्स का TRANSEPOSE, उस मैट्रिक्स का TRANSEPOSE करेंगे फिर से वही मिलना चाहिए। There is no change in fundamental. कहने का मतलब ये है कि अगर ये सिमेट्रिक हुई तो ए प्लस, अगर ये सिमेट्रिक हुई तो ए प्लस ए डैश का TRANSEPOSE करने पर ए प्लस ए डैश ही मिलना चाहिए। जैसे बी का TRANSEPOSE किया बी मिला, सी का TRANSEPOSE किया सी मिला। ए प्लस ए डैश का TRANSEPOSE करेंगे, ए प्लस ए डैश अगर मिल गया तो हम कह देंगे A plus A dash symmetric है। How to check? You know properties of transpose, A plus B का dash, A dash plus B dash, yes और नो? ए प्लस बी का dash, A dash plus B dash, correct? गलत तो नहीं बताई बात मैंने? प्रॉपर्टी लगाई यहाँ पे हमने, ए प्लस बी का TRANSEPOSE क्या होगा, A dash plus B dash, correct है ना, बराबर की बात है। ए डैश, ए डैश का डैश करेंगे तो क्या मिल जाएगा, ए। TRANSEPOSE का TRANSEPOSE वही रहता है। और मैंने एक प्रॉपर्टीज बताई थी एडिशन केस में, कॉम्पिटिटिव लॉ फॉलो होता है, A plus B B plus A के इक्वल होता है, मतलब ए डैश प्लस ए को हम ए प्लस ए डैश लिख सकते हैं। तो फ्रेंड समझे आप, ए प्लस ए डैश का transpose A plus A dash मिल गया। मतलब हमने यहाँ पर क्या कहा कि ए प्लस ए डैश का transpose A plus A dash, yes or no? A plus A dash का transpose A plus A dash, मतलब हम ये कह सकते हैं कि ए प्लस ए डैश हमारी एक SYMMETRIC MATRIX है। इसी तरीके से आपके पास किसी भी क्वेश्चन में सिमेट्रिसिटी चेक करने के लिए आए तो आप उसकी सिमेट्रिसिटी इस तरीके से चेक कर सकते हैं। जैसे क्वेश्चन मेरे पास और छोटा सा आ सकता है, मैं इसको रफ करना चाहूँगा। बहुत ही मिनिमम मेरे पास साधन है, जिसमें छोटा सा बोर्ड है और इससे मैं कहीं जा भी नहीं सकते हैं कुछ परचेज़ करने के लिए। ये मार्कर बोर्ड मेरे पास है बट मार्कर अवेलेबल नहीं है, दुकानें बंद हैं, इस वजह से मुझे चौक से पढ़ाना पड़ रहा है और चौक भी बहुत कमी है। देखिए कब तक चलता है मेरा काम इससे। फ्रेंड्स मेरे पास एक क्वेश्चन है कि मेरे पास गिवन है A is symmetric matrix, short में लिख रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ए मेरे पास मैट्रिक्स है SYMMETRIC MATRIX, पता है, गिवन है।
गिवन है ए SYMMETRIC MATRIX है, तो कहा जाए कि अगर ए सिमेट्रिक है तो के ए क्या होगा। मतलब क्वेश्चन इस तरीके से एग्जाम में आ सकता है कि if A is symmetric matrix then K is K A is symmetric और नॉट। यहाँ पर के स्केलर है और ए मैट्रिक्स है, मतलब ऐसे समझ सकते हैं कि अगर एक मैट्रिक्स ए सिमेट्रिक है तो फाइव ए क्या होगा, मतलब ए में फाइव का मल्टीप्लिकेशन करने पर उसकी सिमेट्रिसिटी में क्या होगा, सिमेट्रिक होगी कि नहीं होगी। मतलब क्वेश्चन ये है कि मैट्रिक्स ए सिमेट्रिक है आपके पास, सुनिएगा ध्यान से, मैट्रिक्स ए सिमेट्रिक है, फाइव का मल्टीप्लिकेशन करने पर उसकी सिमेट्रिसिटी में क्या कोई फर्क पड़ेगा? फाइव क्यों, दस का मल्टीप्लाई करा दें, फिफ्टीन का करा दें, तो इसकी इन जनरल हम बात बोल रहे हैं कि ए का मल्टीप्लिकेशन करने पर क्या उसकी सिमेट्रिसिटी चेंज होगी। आइए चेक करते हैं, PROPERTIES OF TRANSEPOSE का सहारा लेंगे। यहाँ पर के ए का अगर हम TRANSEPOSE करें तो के ए मिलना चाहिए। You know the properties of symmetricity कि के ए का TRANSEPOSE करेंगे के ए मिलना चाहिए, कंपलसरी है ना, तो के ए का डैश करने पर के ए मिलना चाहिए। But you know the properties of transpose, K A का डैश क्या होगा, के ए डैश। इसी लेक्चर में मैंने डिस्कस किया है कि के ए का डैश क्या होगा, के ए डैश, करेक्ट है। और फ्रेंड्स इसी में आपको गिवन है मैट्रिक्स ए कैसा ही है, symmetric matrix. Given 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 given, A क्या है, SYMMETRIC MATRIX. और अगर कोई मैट्रिक्स सिमेट्रिक है तो ए डैश क्या होगा, ए के इक्वल होगा। मतलब आपको यहाँ पर पता है कि ए डैश किसके इक्वल होगा, ए के इक्वल होगा, करेक्ट है। इसका मतलब आप ए डैश की जगह क्या लिख सकते हैं, ए, करेक्ट। इसका मतलब के ए का डैश करने पर क्या मिल गया, के ए, के ए का डैश के ए, के ए का डैश के के ए का डैश के ए, यानी डैश करने पर कोई फर्क नहीं पड़ा। इसका मतलब के ए यहाँ पर क्या हुई, सिमेट्रिक हुई। मतलब हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि किसी भी मैट्रिक्स, अगर कोई मैट्रिक्स अगर सिमेट्रिक है तो उसमें स्केलर का मल्टीप्लिकेशन करने पर उसकी सिमेट्रिसिटी में कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। इसके बाद मैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, ये बीस मिनट का वीडियो ऑलरेडी हो चुका है, तो मैं पार्ट फाइव में, आप इसको ये मत समझिए अलग अलग सर बना रहे हैं, छोटे छोटे वीडियोस होते हैं पंद्रह बीस बीस मिनट के, आप इस, आपको भी आराम रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं SKEW-SYMMETRIC MATRIX पर डिस्कशन करूंगा जस्ट उसके बाद। इसलिए कहते हैं आप सीरीज़ को मत छोड़िए, सीरीज़ को कंटिन्यू रखिए। पार्ट वन के बाद पार्ट टू, फिर पार्ट थ्री, फिर पार्ट फोर, फिर पार्ट फाइव, इस तरीके चलते रहिए। और अगर इस वीडियो में आपको जानकारी मिल रही है, सीखने को मिल रहा है और आपको समझ में आ रहा है, तो आप अपने ही क्लासमेट्स को इसको ट्रांसफ़र करिए। क्यों? क्योंकि अगर ये वीडियो आपको सहायता पहुंचा रहा है तो दूसरों को भी सहायता पहुंचाएगा। इसके बाद मैं इस पर प्रॉब्लम डिस्कस करूंगा। और रही बात असाइनमेंट की, तो मैं चाहूँगा कि स्टार्टिंग N C E R T book से करूँ, कि N C E R T book से या जो भी होगा, मैं कोई अपना व्हाट्सअप नंबर या किसी प्रकार का कोई भी कॉन्टैक्ट यहाँ पर शेयर करूँगा, जिससे आप उस पर अपनी डाउट्स को पूछ सकते हैं, या हम असाइनमेंट प्रोवाइड करेंगे, आप उसको सॉल्व करें। और फिर सिमिलरिटी होनी चाहिए, कहने मतलब कुल मिला के, तो उस पर हम आगे डिस्कशन करेंगे पार्ट फाइव वीडियो पर SKEW-SYMMETRIC MATRIX. तो वीडियो समझ में आता है तो आप इसको लाइक, शेयर और कमेंट करें। Thank you.